हेलो दोस्तों, तो यार आज हम लोग जेईई एडवांस का अभी तक का सबसे ज्यादा कठिन माने जाने वाला न्यूमेरिकल करने वाले हैं और देखने वाले हैं क्यों कठिन है। डिस्कशन करेंगे लंबा का, काफी अच्छा डिस्कशन होने वाला है क्योंकि रोटेशन का सवाल है, मजा आएगा दोस्तों। सवाल आपको दिख रहा होगा, ये कुछ सवाल अपने पास है और ये कठिन क्यों है, क्या कमी है, कौन सा concept out of the box है, ये सारी चर्चा हम लोग करने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग क्वेश्चन को समझ लेते हैं, है ना। डिस्कशन तो हम लोग बीच में करेंगे, जब जब सवाल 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 पूछेगा तब हम लोग जवाब देंगे ना। अभी हम लोग कुछ नहीं करने वाले, अभी हम लोग सवाल को समझ, सवाल है क्या। तो सवाल क्या है कि एक डिस्क है जिसका रेडियस ए और मास एम है, और दूसरी अपने पास एक डिस्क है, थोड़ी बड़ी डिस्क है जिसका रेडियस टू ए है और मास फोर एम है, थोड़ी भारी भी है। क्या है फिर से समझिएगा, एक डिस्क है ए और एम मास की, दूसरी डिस्क है टू ए और फोर एम मास की, दोनों हिंज्ड हैं उनके सेंटर के अबाउट एक मासलेस रॉड से। क्या है, दोनों उनके सेंटर से हिंज्ड है एक मासलेस रॉड से, जिसकी लेंथ हमें एल दे रखी है। और जो असेंबली बनती है, जो दो डिस्क और एक मासलेस रॉड मिलाकर जो असेंबली बनती है, वो एक सरफेस पर रोल कर रही है किसी एक एक्सिस के अबाउट। जैसे एक असेंबली बनी, जैसे छोटी डिस्क बड़ी डिस्क दोनों मिलकर एक असेंबली बनी, ठीक है, और असेंबली एक सरफेस पर रखी है और वो सरफेस के अलोंग ऐसे रोटेट कर रही है। क्या कर रही है, रोटेशन कर रही है। यानी यहां पर एक थ्री डी मोशन हमें देखने को मिल रहा है, एक सॉलिड का, एक सॉलिड बॉडी का थ्री डी मोशन हमें देखने को मिल रहा है। क्या मोशन है, डिस्क अपने तो रोटेट कर ही रही है और जो पूरी असेंबली बनी है रॉड और डिस्क को मिलकर वो पूरे एक एक्सिस के, एक जेड एक्सिस के अबाउट रोटेट कर रही है। हमें सवाल में दिया गया है कि जो डिस्क है वो ओमेगा से रोटेट कर रही है रॉड के अबाउट, और हमें दिया गया है कि ओ पॉइंट के अबाउट, जिस, जिस जो पॉइंट है जिससे जेड एक्सिस गुजरी है, उस पॉइंट के अबाउट हमें पूरी असेंबली का एंगुलर मोमेंटम एल दे रखा है। तो ये सवाल है, ये इंफॉर्मेशन है। मैं आपसे फिर से कहूंगा कि एक बार आप सवाल को इमेजिन कर लीजिए, क्या हो क्या रहा है। दो डिस्क हैं, एक बड़ी एक छोटी, एक बड़ी, दोनों हिंज्ड हैं एक मासलेस रॉड से, दोनों एक सरफेस पर जो असेंबली है सरफेस पर रखी और सरफेस पूरा ऐसा ऐसा रोटेट कर रहा है जेड एक्सिस के अबाउट। ये आपका सवाल है, सिंपल सा सवाल है, सारे मापदंड हमें दे रखे हैं, एल की वैल्यू हमें दे रखी है under root twenty four A, okay, और सारा इंफॉर्मेशन मैंने दे दी है। सवाल आप इमेजिन कर लीजिएगा, विजुलाइज करिएगा सवाल को, तब मजा आएगा। सवाल में बहुत आगे जाना हम लोगों को, बहुत अच्छा सवाल बोला ना मैंने, अभी तक का सबसे कठिन माने जाने वाला सवाल है। तो ध्यान से इमेजिन करो इस सवाल को, क्या हो रहा है, यही कर लो सबसे पहले, ये बहुत जरूरी है, it is very important dude. तुम्हें लगता होएगा कि सॉल्यूशन सब कुछ होता है ना, प्रॉब्लम सब कुछ होती है, प्रॉब्लम को समझना सबसे जरूरी होता है। सबसे पहले ये विजुलाइज करो, क्योंकि मैं बहुत चर्चा करने वाला हूं इस पर, बहुत लंबी डिस्कशन खींचने वाला हूं।
हमें लगता है आपने विजुलाइज कर लिया होगा, इमेजिन कर लिया होगा कि सवाल में हो क्या रहा है। सवाल ऐसा तो डिस्क घूम रही है और पूरी असेंबली भी घूम रही है, डिस्क भी घूम रही है, असेंबली थ्री डी मोशन है जो कि हमारे सिलेबस में नहीं है <laughs> फिर भी सॉल्व करेंगे। तो पहला इसमें, क्योंकि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, तो पहला चॉइस कि उसमें कहा गया चेक करो ये सही बात है जो मैं कह रहा हूँ सही बात है कि नहीं है। तो क्या है, क्या है the centre of mass of assembly, the centre of mass of assembly rotate about Z axis with an angular speed omega by five. ये सवाल देखो ना क्या कह रहा है कि जो सेंटर ऑफ असेंबली जो बनी है, छोटी डिस्क बड़ी डिस्क और जो रॉड मिलाकर जो असेंबली बनी है, ये जो दिखाई दे रही है आपको, मैंने येलो लिया है तो शायद चलेगा, ये जो असेंबली आपको दिखाई दे रही है इसका जो सेंटर ऑफ मास है कहीं यहाँ कहीं होगा। हमसे कहा गया सेंटर ऑफ मास का जो एंगुलर स्पीड है जेड एक्सिस के अबाउट, ये हमें जेड एक्सिस ओमेगा जेड इसकी मान लेते हैं कि ओमेगा जेड एंगुलर वेलोसिटी इसके अबाउट इस पूरी असेंबली की, कि जो सेंटर ऑफ मास है उसका जो एंगुलर स्पीड है वो ओमेगा बाई फाइव है। जहां ओमेगा क्या है, ओमेगा है डिस्क की एंगुलर स्पीड रॉड के, मासलेस रॉड के अबाउट में। ऐसी यार मैं इस पर कंफर्टेबल नहीं हूँ, मुझे लगता है मैं बोर्ड पर पढ़ाऊँ, मजा आएगा। ये सवाल यहाँ खुला रहने देते हैं, हम लोग बोर्ड पर चलते हैं क्योंकि मैं यहाँ पर यार कंफर्टेबल नहीं हूँ पढ़ाने <laughs> बहुत दिन से यहाँ रिकॉर्ड नहीं किया, तो बोर्ड पर चलते हैं ना, सवाल बना लेते हैं क्योंकि मैंने स्विच करा है। तो सवाल क्या है कि ये सरफेस है और एक छोटी सी डिस्क थी, एक बड़ी डिस्क है, है ना। इसका रेडियस था ए, इसका रेडियस था two A, mass M four M, एक मासलेस रॉड थी, ठीक है, जो एल लेंथ की थी, और एक पॉइंट था यहाँ से यहाँ की पूरी दूरी भी एल ही थी। तो ये अपना सवाल था और ये है अपनी एक एक्सिस जेड, इसके अलॉन्ग मैंने मान लिया ओमेगा जेड एंगुलर वेलोसिटी है। ओके डन। तो हमसे पूछा गया कि सेंटर ऑफ मास का, फिर से सवाल, फिर पहला ऑप्शन फिर से हम लोग देखते हैं कि जो सेंटर ऑफ मास की जो एंगुलर वेलोसिटी है जेड एक्सिस के अबाउट वो कितनी ओमेगा बाई फाइव है, ये हम लोग देखने वाले हैं। और ये हम मैंने मान लिया कि ये तो ओमेगा जो सवाल में हमें दिया गया है ओमेगा बाई फाइव है। तो मैंने क्या कहा था कि हर एक पॉइंट जो रॉड पर हर एक पॉइंट होगा उसका एंगुलर वेलोसिटी सेम ही होगा। तो अगर सेंटर ऑफ मास की अगर जो भी होगी वही इसके सेंटर की रॉड का हिस्सा है। तो मैंने क्या किया कि इस रॉड को हम लोग एनालाइज करने वाले हैं, मतलब इस डिस्क को। मैंने माना कि डिस्क है जो कि हमें ओमेगा से घूम रही, सवाल में दिया गया है। मैंने मान लिया इसका जो डिस्क का सेंटर ऑफ मास है वो बी वेलोसिटी से ट्रांसलेट कर रहा है और सरफेस पर चूंकि रोल कर रहा है तो रोल करेगा, रेडियस ए है तो v equal to A omega, हमारे पास एक कंडीशन निकल के आती है जो कि रोलिंग कंडीशन है।
आपको जब पढ़ाया जाता होगा रोटेशन मोशन तो रोलिंग काफी अच्छे समझाएगा। What is the condition of rolling. अगर कोई, अगर कोई डिस्क या गोला अगर किसी भी फिक्स्ड सरफेस पर रोल कर रहा है तो उसकी जो कॉन्टैक्ट पॉइंट की वेलोसिटी होती है वो सेम होती है। अगर फिक्स्ड सरफेस पर रोल कर रहा है तो v equal to A omega होता है। ये कंडीशन आपको चिल्ला चिल्ला के पढ़ाया जाता है। नाउ हमारा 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 निकालना उद्देश्य निकालना है, v निकालना है, क्योंकि हमें चाहिए, हमें चाहिए इसकी एंगुलर वेलोसिटी, इसकी एंगुलर वेलोसिटी z axis के अबाउट। अब हमें पता है कि यार ये जो पॉइंट है, डिस्क है, वो ऐसे से रोटेट कर रही है, लेकिन वो रोटेट कर रही है, रोटेशन कर रही है इस एक्सिस के अबाउट जो कि इसके एल के परपेंडिकुलर है। अगर ये एंगल हम थीटा मान रहे हैं तो ये एंगल भी कितना थीटा होगा, इसको मैं मानता हूं आर एक्सिस। ये जो डिस्क का सेंटर ऑफ मास है इस आर एक्सिस के अबाउट ऐसे रोटेशन कर रहा है, सर्कुलर मोशन टाइप कर रहा है। इसका अगर सिर्फ सेंटर ऑफ मास देंगे डिस्क का, ठीक है, तो यहां पर अगर हमें इस, इसकी जो एंगुलर वेलोसिटी इसके अलग मान लेता हूं ओमेगा आर, तो क्या होगा, v, जो v है, जो v है वो होगा L ओमेगा आर, जो v है वो L ओमेगा आर। मैंने क्या किया, सबसे पहले मैंने डिस्क के केवल ओमेगा ये वाला एक मोशन, मैंने पार्ट में तोड़ तोड़ के मोशन को देख रहा हूं। पहले मैंने ये वाला मोशन देखा, उसके बाद मैंने इसको निकालने के लिए, बी को निकालने के लिए मैंने देखा कि इसका सेंटर ऑफ मास है, इस डिस्क का जो सेंटर ऑफ मास है वो भी तो घूम रहा है ऐसे सर्कुलर मोशन, लेकिन वो जेड एक्सिस के अबाउट नहीं, थीटा एंगल के एक, एक आर एक्सिस हमने बनाई है जो कि एल के परपेंडिकुलर है, उसके अबाउट ये सर्कुलर मोशन कर रहा है। तो V equal to L omega R, यहां तक मैं बिल्कुल सही हूं, ठीक है। वी हमारा आ गया तो ये एक बराबर कर देते हैं हम लोग, तो ए ओमेगा बराबर एल ओमेगा आर, तो omega R equal to A omega upon L, done है भाई। अब हमें चाहिए, हमें चाहिए ओमेगा जेड। अब आपको पता है यहां से ट्रिग्नोमेट्री से omega Z equal to omega R cos theta, omega R cos theta. अब कॉस थीटा की वैल्यू कितनी है, तो ये है अंडर रूट एल की वैल्यू कितनी, अंडर रूट चौबीस ए, तो ये आएगा अपना चौबीस A square plus A square equal to five A. ये वाली लेंथ अपनी आई फाइव ए जो कि हाइपोटेनस है, और ये आया बेस जो कि एल है, तो हमारा ओमेगा जेड आया omega R base upon hypotenuse, तो बेस है एल अपॉन फाइव ए। तो हम लोग ओमेगा आर की वैल्यू रख देंगे, तो omega Z five A upon L is equal to A omega, A से ए कैंसिल आउट, ठीक है, एल और रखना है यहाँ पे, एल, एल से एल कैंसिल आउट, तो omega Z equal to omega by five. पहला ऑप्शन तो अपना सही हो गया, फाइव थोड़ा तमीज से लिख लिया जाए।
Okay, omega Z equal to omega by five. बिल्कुल सरल था। अगर किसी बच्चे ने अगर जेईई एडवांस 2016 जेईई एडवांस किसी बच्चे सवाल करा होगा तो यही तरीका उसके दिमाग में आया होगा। एक और तरीका है सॉल्व करने का, पहले ये वाला समझिएगा। क्या यहाँ पर आपको सिर्फ मैंने कुछ नहीं करा, कुछ नहीं करा, जो पढ़ाया जाता है उसी का इस्तेमाल करा। मैंने रोलिंग की कंडीशन लिखी यहाँ से, और मैंने थोड़ा सा यहाँ पर लॉजिक देखा कि यार इस एक्सिस के अबाउट, एक थीटा एक्सिस पर अगर हम ओमेगा एक आर एक्सिस माने तो उसके अबाउट इसका जो सेंटर ऑफ मास है डिस्क का, वो एक सर्कुलर मोशन टाइप का कर रहा है। तो मैंने सर्कुलर मोशन वाली कंडीशन लिख दी, V equal to L omega R. तो यहाँ इसको बराबर करा और यहाँ से थोड़ा बहुत ट्रिग्नोमेट्री लगा के हमने सॉल्व कर लिया। क्या सबको इतने, इतनी बात समझ में आई? इतनी बात समझ में आई? ये था फर्स्ट मेथड। अब सेकेंड मेथड में आपको समझाऊं, अगर आपको ना समझ में आया तो क्या होगा, <laughs> फिर भी कोशिश करी जाए। देखो एक मेथड है यार, देखो इसको सोचने का तरीका है, ध्यान से देखना कि ये जो इसको मान के चलो ये एक्सिस है, मैं छोटी वाली डिस्क देख रहा हूं केवल। अब छोटी वाली डिस्क आपको ओमेगा घूम रही है, कितनी घूमी ओमेगा, मैंने मान लिया डेल्टा टी टाइम में थोड़ा सफाई कर लेता हूं, अगर आप नोट करना चाहे नोट कर लें। बस ये याद रखें कि ये अपना निकला है फाइव ए, ठीक, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस हमारी फाइव ए निकली। ओके, तो अब एक दूसरा है कि मान लीजिए कि जो छोटी डिस्क ध्यान से देखो, अगर डेल्टा टी टाइम में, डेल्टा टी टाइम में हम लोग देख रहे हैं कि जो नीचे वाला पॉइंट है इसके घूमने की वजह से, ये जो इसकी एंगुलर स्पीड है इसके घूमने की वजह से ये जो जो नीचे वाला पॉइंट है कितना स्वाइप करा होगा, कितना स्वाइप करा होगा। तो अगर वो देखें हम लोग कि मान लीजिए कि ये यहाँ बनाता हूँ डायग्राम कि ये कुछ एस स्वाइप कर गया होगा डेल्टा टी टाइम में, आ, डेल्टा थीटा इसने एंगुलर डिस्प्लेसमेंट करा होगा और एस ये घुमा होगा, रेडियस इसकी ए है, ठीक है। इतनी क्या, क्या मैंने जो कहा आपको समझ में आया कि इसके, अरे यार प्रैक्टिकल करके देख लो। जब जैसे मान लो मेरी, मेरे हाथ मेरा सरफेस है, अगर मैं इसको ऐसे घुमाता हूँ, थोड़ा घुमाता हूँ तो जो कॉन्टैक्ट सरफेस थोड़ा तो डिस्प्लेस होगा, मतलब जो कॉन्टैक्ट पॉइंट है वो डिस्प्लेस हुआ होगा, वही मैंने लिख दिया डिस्प्लेसमेंट ए, और ठीक उस, उस डेल्टा टी टाइम में डेल्टा थीटा घूमा है। ओके नाउ अच्छा ये बात मैंने लिख दी तो थोड़े से फॉर्मूले लगा लेते हैं। जैसे आपको पता है कि ओमेगा क्या होता है, delta theta upon delta T, क्योंकि ओमेगा में दिया गया डेल्टा थीटा घुमा है डेल्टा टी टाइम में, और एस क्या होता है, आर्क अपॉन रेडियस, आर कितना है एस, रेडियस कितना है ए। तो यहाँ पर हम लोग डेल्टा आर्क थीटा यहाँ पर लिखना है मुझे, delta theta is equal to arc upon radius. अब डेल्टा थीटा की वैल्यू यहाँ रख देंगे तो कितना आएगा, omega delta T is equal to S बटे ए, तो S is equal to A omega delta T.
छोटे से दो फॉर्मूले लगाए, नाइन्थ क्लास में पढ़े जाने वाले दो फॉर्मूले लगाए हैं, पर आपको लॉजिक समझ में आया कि ओमेगा जब डिस्क ओमेगा घूमी तो उसका जो कॉन्टैक्ट पॉइंट था वो एस डिस्प्लेस हुआ। अब ध्यान से देखना कि चूंकि जेड एक्सिस के अबाउट ओमेगा जेड के अबाउट ये पूरी असेंबली घूम रही है, तो ये जो कॉन्टैक्ट पॉइंट होगा इसके अबाउट, अगर यहाँ इस पॉइंट से हम लोग देखें, इस पॉइंट से ये जो कॉन्टैक्ट पॉइंट वो भी ऐसी डिस्प्लेस हुआ होगा, वो भी कितना डिस्प्लेस हुआ, ऐसी डिस्प्लेस हुआ होगा। तब अगर हम दिखाएं आपको कुछ इस तरह का सीन बनेगा, तब ये हो गया फाइव ए और, और वो एंगल भी कितना घुमा होगा, डेल्टा थीटा, डेल्टा थीटा उतना ही एंगल उसने डिस्प्लेस करा होगा। और ये जो अपनी एक्सिस है वो कौन है, जेड एक्सिस है, और ये जो अपना ओमेगा वाला है इस एक्सिस के अबाउट ओमेगा से ये घूम रहा था। डन है। तो अब यहां से आप निकाल लो तो ओमेगा जेड इक्वल टू क्या होगा, omega Z equal to delta theta upon delta T, और जो delta theta equal to arc upon radius, arc है फाइव ए, तो डेल्टा थीटा की वैल्यू यहां रख देते हैं हम लोग, omega Z delta T five is equal to S. अब एस एस बराबर है तो रखेंगे तो omega Z delta T five A is equal to A omega delta T, delta delta खत्म, ओमेगा से नहीं ए से ए खत्म, तो omega Z equal to omega by five. Another method to method to solve. बस यहाँ पे विजुअलाइजेशन का गेम है कि जितना ओमेगा की उसके डिस्क के घूमने डेल्टा टी बिल्कुल छोटे समय में घूमने में जितना उसने पॉइंट ऑफ कोऑर्डिनेट जितना जितना स्वाइप करा होगा उतना ही इस पॉइंट के अबाउट जो नीचे वाला पॉइंट है उतना ही उसने स्वाइप करा होगा। ये दोनों कंडीशन लिखी, ये इसका खूबसूरत सा डायग्राम है और हमारा आंसर निकल के आता है। बड़े दिन बाद मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो थोड़ा सा थक जाता हूँ <laughs> थकता नहीं हूँ, मेरा नाक बंद है इसलिए मैं मुंह से ही सांस ले रहा हूँ, मुंह से ही बोल रहा हूँ, इसलिए गड़बड़ हो रहा है मेरे साथ। खैर दूसरा अपने साथ क्या है, दूसरा लैपटॉप पे देखना पड़ेगा, यहीं पर बता देता हूँ दोस्तों। इसी में दूसरा है अपने पास कि हमसे पूछा गया है, हमसे पूछा गया है angular, angular momentum of centre of mass of assembly. मतलब असेंबली का जो सेंटर ऑफ मास है वो हमें कुछ ऑप्शन में दे रखा है, आ, हमें याद नहीं है, मैं अभी चेक करके बता दूंगा कितना ऑप्शन में दे रखा है, कि वेरीफाई करके बताओ कि इसका जो सेंटर ऑफ मास का जो एंगुलर मोमेंटम है वो कितना है। एंगुलर मोमेंटम इस ओ पॉइंट के अबाउट सेंटर ऑफ मास का एंगुलर मोमेंटम हमें बताइएगा। सबसे पहले कीप इन माइंड, सवाल क्या कह रहा है कि सेंटर ऑफ मास का एंगुलर मोमेंटम। तो सबसे पहले हमें सेंटर ऑफ मास फाइंड करना पड़ेगा। आपको पता है कि ये m है, ये फोर एम है, इनके बीच की लेंथ l है, तो इनका सेंटर ऑफ मास यहां कहीं होगा फोर एल बाई फाइव। क्या कहते हो, क्या कहते हो भाई, कैसे करा, कैसे करा? अरे तो m x is equal to four m L minus x, इसका m x is equal to four m L minus four m x, इधर आओगे five m L, m x equal to four m L, m से एम कट जाएगा, x equal to four L upon five. Moment arm से निकाला भाई, किससे निकाला? मोमेंट आर्म, आपको पता होगा, पढ़ाया गया होगा, अगर नहीं पढ़ाया गया तो हमें नहीं मतलब, मैं नहीं पढ़ाने वाला। <laughs> सीधी बात है कि सेंटर ऑफ मास पर बैठकर इसको इधर एक्स मान लो, इसको उधर, और लिख दो क्वेश्चन लिख दो ऊपर एक्स को four L by five, four L by five आया तो यहां पर कहीं होगा, ये distance I four L by total कितनी होगी, टोटल कितनी होगी, टोटल डिस्टेंस होगी L plus four L by five यानी nine L by five, nine L by five total distance होगी यहां से लेके यहां तक, इसके सी ओ एम तक। डन है भाई, डन है भाई, इतनी बात समझ में आई। हमसे सेंटर ऑफ मास की लोकेशन तो हमें मिल गई, नाइन एल बाई फाइव है ओ से, इस, इस एक्सिस के अलोंग। हमसे पूछा गया है कि इसका आप निकाल दीजिए, आप क्या निकालना चाहते हैं, आप इसका, इस असेंबली का निकालना चाहते हैं आप, आ, इस असेंबली के सेंटर ऑफ मास का मोमेंट ऑफ एंगुलर मोमेंटम। तो एंगुलर मोमेंटम का L is equal to I omega, I omega, I omega, और ओमेगा हमारा ओमेगा यहाँ पर आर है, ओमेगा हमारा ओमेगा आर है क्योंकि हम इस एक्सिस के अबाउट घुमा रहे हैं। तो आई कितना होगा, आई कितना होगा, सवाल देखो सिंपल, अगर आप चाहते हैं कि मैं एक, एक और डायग्राम बना दूं तो हमसे सवाल सिर्फ इतना पूछा गया है, ये जेड एक्सिस है, ये हमने जो बनाई है अपनी एक आर्बिट्री आर एक्सिस जो कि थीटा एंगल पर है, और सवाल सिर्फ इतना है कि एक पॉइंट है सी ओ एम जिसका फाइव एम मास है और इसकी डिस्टेंस है नाइन एल बाई फाइव। ये सवाल है अपने पास। अब इसका हमें एंगुलर मोमेंटम निकालना, कितना बच्चों वाला सवाल है। तो आई लिखो सबसे पहले, आई कितना होगा, एम आर स्क्वायर, एम तो हो गया फोर फाइव एम, और ये डिस्टेंस कितनी है नाइन एल बाई फाइव का whole square. Omega R, omega R की वैल्यू कैसे निकालोगे भाई, ओमेगा आर की वैल्यू आपको पता है, ओमेगा जेड आपको पता है, ओमेगा बाई फाइव है असेंबली का पूरा एंगुलर स्पीड, तो ओमेगा जेड इक्वल टू होता है ओमेगा आर कॉस थीटा। तो हमें चाहिए ओमेगा, जो ओमेगा फाइव हो गया upon cos theta is equal to omega R, ठीक है, ओमेगा आर यहाँ रख दिया मैंने, तो L equal to five M ninety one L square upon twenty five Omega upon five, cos theta की वैल्यू कितनी होगी, कॉस थीटा की value L upon five A, ये कट गया इससे पाँच, तो हमारे पास आया एट्टी वन, एल से एल कट गया, L A omega M upon five, ये हमारे पास निकल के आया, और जो कि ऑप्शन में शायद नहीं है, ऑप्शन में जो कि इनकरेक्ट है, ऑप्शन में जो कि इनकरेक्ट है हमारे पास। एक बार वेरीफाई कर लो, मैंने गलती तो नहीं है, फाइव से फाइव कटा, ठीक ठीक है, एल से एल कट गया, डन है भाई। इतना आया अपना angular momentum centre of mass का, ओ के अबाउट, ओ पॉइंट के अबाउट, और ये है अपनी इस एक्सिस के अबाउट निकला है, एल आर बोल देते हैं इसको, एल आर इस एक्सिस के अबाउट। नहीं नहीं, वैसे तो अगर हमने यहाँ पर तो फिर ये ओमेगा जेड ले लिया था ना, ओमेगा आर, हाँ ओके ठीक है, ओ पॉइंट के और पूछा तो ठीक है, एल आर, एल आर हम लोगों ने अभी निकाला है, डन है। तो ये भाई मैच नहीं कर रहा है, तो दूसरा अपना ऑप्शन है गलत है। आगे चलते हैं, हो आगे क्या है सवाल, ओके थर्ड ऑप्शन, सबसे मजेदार सबसे इंटरेस्टिंग ऑप्शन आज तक की दुनिया में बनाया गया। That's why this numerical is very famous, इसलिए न्यूमेरिकल फेमस है। ये जो तीसरा ऑप्शन हमारे पास, हमसे पूछा क्या गया है, हमसे पूछा गया है कि सेंटर ऑफ मास के अबाउट, इस असेंबली का जो सेंटर ऑफ मास है उसके अबाउट इसका एंगुलर मोमेंटम लिख के दीजिएगा। सवाल क्या है कि इस असेंबली का जो सेंटर ऑफ मास है उसके अबाउट, अबाउट आप एंगुलर मोमेंटम लिखिएगा। तो मैंने कहा ठीक है यार, ओके सवाल ठीक है, पहले अप्रोच करते हैं फिर डिस्कशन करते हैं, मजा आएगा। मैंने कहा ठीक है, तुमने पूछा है कि सेंटर ऑफ मास, जो कि मैंने यहां माना है एक्चुअली, यहां पे ये सेंटर ऑफ मास है, सेंटर ऑफ मास पर अबाउट तुमने पूछ दिया एंगुलर मोमेंटम। मैंने क्या किया, मैंने ऑब्जर्वर अपना यहीं बैठा दिया, सीओएम पे अपना ऑब्जर्वर बैठा दिया कि ऑब्जर्वर है अब तो यहीं बैठेगा, यहीं से मोशन को देखेगा। जब ऑब्जर्वर को मैंने यहां बैठा दिया, ध्यान से देखना, मजा आएगा इस सवाल में, इस क्वेश्चन में। जब मैंने ऑब्जर्वर को यहां बैठा रहा सेंटर ऑफ मास पे, अब मेरे आगे क्या हो रहा, डिस्क ऐसे घूम रही, छोटी वाली डिस्क, अगर मैंने ऐसे मुंह करके बैठा हूं, ऐसे मुंह करके बैठा हूं, मतलब ये सेंटर में ऐसे बैठ गया, अब छोटी वाली डिस्क मेरे ऐसे घूम रही है ओमेगा से, और मैं मेरे पीछे बड़ी वाली डिस्क ओमेगा ऐसे ही घूम रही है, क्योंकि मैं इस बैक से बैठा हूं, तो मैं ऐसे घूम रहा हूं, मेरे आगे डिस्क घूम रही है और पीछे बड़ी डिस्क घूम रही है, मेरे आगे छोटी डिस्क घूम रही है, पीछे बड़ी, इस तरह से मैं घूमता हूं, ऑब्जर्वर मैं घूम रहा हूं, ध्यान से देखना, मैं घूम रहा हूं, तब मुझे ये दोनों अपने आसपास घूमती हुई दिखाई दे रही है। मैंने कौन सी बड़ी बात है, इस एक्सिस के अबाउट हम लोग मान लेते हैं, ये एक्सिस मैंने ओमेगा आर वन मानी, आर मानी तो ये आर वन मान लेता हूं, तो एल आर वन इस एक्सिस के अबाउट मैं लिख दूंगा स्पिन मोमेंटम।
समझे मैंने क्या किया, मैंने क्या ट्रिक लगाया कि मैंने कहा ठीक है एंगुलर, आपने सेंटर ऑफ मास के अबाउट एंगुलर मोमेंटम पूछा है इस बॉडी का, तो मैं इसी पर बैठ गया और घूम रहा हूं, ध्यान दो मैं घूम रहा हूं, तब मुझे स्पिन करते हुए दिखाई दे रही है दोनों, दोनों डिस्क। देन मैं इसके अलोंग, इस एक्सिस के अलोंग लिखने वाला हूं क्या, एंगुलर मोमेंटम। अभी डिस्कशन बाकी है, भाग मत जाना कि ये तो गलत बढ़ा दिया, बात कर रहे हैं, बात करते हैं, पहले लिख लेते हैं। जो जेईई एडवांस ने जो इस न्यूमेरिकल को, इस, इस ऑप्शन को भी सही ठहराया है उस पर बात करेंगे, और सही क्यों है इसके बारे में अभी मैंने बताया कि मैंने बस ऑब्जर्वर यहां बैठा दिया और ऑब्जर्वर ऐसे घूम रहा है डिस्क को देखते हुए, तब उसको स्पिन करते हुए दिखाई दे रही है उस एक्सिस के अबाउट, तो इस एक्सिस के अबाउट हम लोग एंगुलर मोमेंटम निकाल लेते हैं। क्या होगा भाई, एल आर वन क्या होगा, I omega, I omega, omega तो ओमेगा ही है, आई निकालना है, तो इस डिस्क का मोमेंटम कितना होगा, M A square by two. बड़ी वाली डिस्क का क्या होगा, फोर एम टू ए का whole square by two into omega. थोड़ा और सॉल्व करेंगे, M A square by two मैं बाहर कॉमन ले लेता हूं, तो one plus four into four upon बस बस क्या है सोलह सत्रह, ओके तो सत्रह M A square by two. Done है भाई, डन है भाई। ये हमारा आया एंगुलर मोमेंटम, और जो कि ऑप्शन में हमारा सही है, जो कि हमारा उसमें जो उन्होंने कहा था कि एंगुलर मोमेंटम इतना होगा तो वो सही है, ये सेंटर ऑफ मास कोड इतना होगा। लेकिन अगर फिजिक्स की दृष्टि से देखा जाए तो ये गलत है। ये एडवांस ने क्यों सही कहा है इसके बारे में चर्चा करेंगे, लेकिन फिजिक्स की दृष्टि से ये गलत है। अब बात करते हैं जो हम लोग सबसे पहले ऑब्जर्वर पर बात करते हैं, जो कि मैंने कहा कि यहां पर बैठ गए ऑब्जर्वर, यहां पर अपना यहां पर खड़ा बैठा दिया मैंने, मैं बैठ गया ऑब्जर्वर, लेकिन मैं कर क्या रहा था, मैं गंदी बात कर रहा था। मैं गंदी बात क्या कर रहा था, मैं मेरे सामने डिस्क घूम रही छोटी वाली, मेरे सामने पीछे घूम रही बड़ी वाली, तो मैं डिस्क के साथ घूमना स्टार्ट कर दिया था ऐसे ऐसे, मतलब तार फंस जाएगा, <laughs> मैं फिर से ऐसे घूम जाता हूं, मतलब मैंने ऐसे डिस्क घूम रही और मैं ऐसे ऐसे घूमना स्टार्ट कर दिया। ऑब्जर्वर रोटेट नहीं करता है। अगर आप ऑब्जर्वर यहां मानते हैं तो वो ट्रांसलेट करेगा, जब वो ट्रांसलेट करेगा तो क्या करेगा, वो ऐसा ही खड़ा, उसने अपनी ओरिएंटेशन चेंज नहीं करी, उसके सामने से डिस्क, छोटी वाली डिस्क ऐसे घूमती हुई निकल गई, बड़ी वाली डिस्क उसके सामने आई, छोटी वाली डिस्क ऐसे ऐसे, यानी ये बंदा है वो एंगुलर वेलोसिटी से घूम नहीं रहा, आप ट्रांसलेट कर रहा है तो उसके जो डिस्क हैं वो ऐसे ऐसे घूम रही है, स्पिन भी कर रही है। और इस तरह का एंगुलर मोमेंटम निकालना तो हमने नहीं सीखा है। ध्यान से देखना, जो डिस्क हैं वो ऐसे ऐसे, मतलब अगर ये, ये डिस्क है, ये देख मैं हेड हूं ऐसे ऐसे फ्रेम ऑफ रेफरेंस जो कि ट्रांसलेट कर रहा है, तो उसके अबाउट जो डिस्क होगी इधर घूम रही ऐसे ऐसे, स्पिन भी कर रही है, घूम भी रही है, स्पिन भी कर रही है, घूम भी रही है।
वही असली फिजिक्स है। रेफरेंस फ्रेम का मतलब ही है कि आप रोटेट नहीं करा सकते, ट्रांसलेट करा सकते हैं, रोटेट क्यों करा रहे हो भाई? और यहाँ पर जो मैंने सवाल सॉल्व करा, ये नंबर निकाला है, वो रोटेशन मान मान, मान लिया कि ट्रांसलेट भी कर रहा है, रोटेट भी कर रहा है रेफरेंस फ्रेम, जो कि संभव नहीं है। जो मैंने अभी करा है ना, ये होती है ऑब्जर्वर की प्रॉपर्टी कि वो रोटेट नहीं करता, वो ट्रांसलेट करता है। ट्रांसलेट कर रहा है तो उसके हमने उसके क्या हो रहा है, डिस्क ऐसे रोटेट भी कर रही है, स्पिन भी कर रही है। और इस तरह का जो स्टडी होती है, इस तरह के एंगुलर मोमेंटम निकाल निकाला जाता है। ऐसी बात नहीं कि निकाल नहीं सकते एंगुलर मोमेंटम, निकाला सकते हैं, लेकिन ये प्रॉपर्टी है, प्रिंसिपल एक्सिस वाला कॉन्सेप्ट आ जाता है। हम लोग पढ़ते हैं यार, हम लोग अपने जो जेई के जेई एडवांस जो भी अपना सिलेबस है उसमें हम लोग पढ़ते हैं सॉलिड का प्लेनर मोशन। कोई सॉलिड बॉडी है, कोई three D body, solid body है, उसका हम लोग प्लेनर मोशन पढ़ते हैं। प्लेन में अगर मोशन हो रहा है तो वो हम लोग पढ़ते हैं, थ्री डी मोशन नहीं पढ़ते हैं। और यहाँ पर क्या हो रहा है, थ्री डी मोशन हो रहा है। और थ्री डी मोशन के लिए क्या कर, क्या करना पड़ता है, हर एक, एक axis, Z axis, Y axis और एक्स एक्सिस, इनके अलोंग हमें अलग अलग एंगुलर मोमेंटम लिखना पड़ता है। प्रिंसिपल एक्सिस जैसे कहते हैं कि सिमेट्री देखते हुए अलग अलग एंगुलर मोमेंटम लिखकर फिर हम लोग उसको एड ऑन करते हैं। वो अलग तरीका है, वो अपने सिलेबस की बात नहीं है। हम लोग आगे कक्षाओं में पढ़ते हैं कि कैसे हम लोग सॉलिड बॉडी के थ्री डी अगर मोशन कर रहे हैं, मतलब अगर ऐसे भी एक बॉडी है, मान लीजिए डस्टर ले लेते हैं, मान लो ये बॉडी है, ये ऐसे भी घूम रही है और ऐसे भी घूम रही है, तो इस बॉडी, ये बॉडी क्या कर रही है, ये बॉडी क्या कर रही है, ये बॉडी कर रही है थ्री डी मोशन, ये सॉलिड है, थ्री डी मोशन कर रहा है। और हम लोग पढ़ते क्या है, हम लोग पढ़ते हैं ये वाला मोशन, ये थ्री डी बॉडी है लेकिन हम लोग इसके प्लेनर मोशन को पढ़ते हैं, प्लेनर मोशन को इसकी हम लोग स्टडी करते हैं। और वो अपने सिलेबस में नहीं है, वो कैसे करा जाता है मैं बता देता हूँ कि एक X axis, Y axis, Z axis ली, तीनों के अबाउट हमने एंगुलर मोमेंटम कैलकुलेट करा, फिर एड ऑन करा। ऐसे ही काइनेटिक एंगुलर काइनेटिक एनर्जी भी इसी इसी तरह कैलकुलेट करी जाती है। वो अपने सिलेबस हंसता नहीं है तो मैं उसके बाद उसका सोल्यूशन नहीं बताने वाला हूँ। मैंने आपको बता दिया कि जेई एडवांस ने क्यों इसे सही करा है और क्यों उन्हें गलत करना चाहिए था। ये सवाल, ये सॉल्यूशन है, ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि हम लोग ऑब्जर्वर की प्रॉपर्टी नकार रहे हैं, हम लोग ऑब्जर्वर को भी नचा रहे हैं, हम लोग एंगुलर एंगुलर जो आ, मैंने दिखाया ना, डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाया कि मैं घूम रहा था, और ये पॉसिबल नहीं होता ऑब्जर्वर के साथ, इसीलिए ये सॉल्यूशन है। अगर किसी ने मान लिया, जे एडवांस ने कहा होगा कि यार हाँ इसका सॉल्यूशन दिया तो जा सकता है, लेकिन यार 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 ये अपने पढ़ा, ये सिलेबस में ये तो हमने कहा ही नहीं कि पढ़ाओ, उसने कहा ठीक है सही ठहरा दो, क्योंकि बच्चे ने क्या किया होगा, ऑब्जर्वर उसको सेंटर ऑफ ऑब्जर्वर मान लिया होगा और उसने स्पिनिंग कर स्पिनिंग एंगुलर मोमेंटम लिख दिया, इसको बोल सकते हैं स्पिनिंग एंगुलर मोमेंटम, ठीक है। तो ये अपना हो गया दूसरा, जहां पर डिस्कशन की जरूरत थी वो ये पॉइंट अपना था, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, इसी में नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है, और वो शायद मुझे देखना पड़ेगा क्या क्वेश्चन है कि मैं भूल गया हूं। हमसे पूछा गया है, हमसे पूछा गया है इस असेंबली, इस, इस पूरी जो असेंबली है उसका angular momentum, total angular momentum इस एक्सिस के अबाउट।
इस एक्सिस के अबाउट, जेड एक्सिस के अबाउट हमें टोटल एंगुलर मोमेंटम पूछा गया है। तो हम लोग क्या करेंगे, ये एंगल थीटा है, ये एंगल भी थीटा है, तो ये कितना है 90 माइनस थीटा, तो L R one sine theta इसका कंपोनेंट, और इसका कंपोनेंट करेंगे तो एल आर का एल आर कॉस थीटा, इन दोनों को घटाएंगे तो हमारे पास नेट निकल के आएगा कि इस एक्सिस के अबाउट कितना एंगुलर मोमेंटम है, जो कि आप कैलकुलेट करिएगा, जो कि सही निकल के नहीं आएगा। चौथा ऑप्शन है, काफ़ी सरल है, उसमें क्या पूछा गया है कि ओ पॉइंट के अबाउट ये एक्सिस है वर्टिकल है, जेड, जेड एक्सिस के अबाउट पूरे का आप एंगुलर मोमेंटम निकाल देखिए। हम लोग इस एक्सिस के अबाउट निकाल चुके हैं, हमने इसका कंपोनेंट लिया, एक कंपोनेंट इसे L R, L R one sine theta, और हम लोग इस एक्सिस के अबाउट निकाल चुके हैं वही सेंटर ऑफ मास का, वो कितना है एल आर कॉस थीटा। अब हम लोग जो हमें रिजल्टेंट चाहिए तो L R cos theta minus L R one sine theta, तो ये होगा अपना नेट एंगुलर मोमेंटम, जो कि उस ऑप्शन में सही नहीं आएगा, क्योंकि सबसे पहली बात तो यही गलत था, वही सत्रह M A square by two वाला ऑप्शन ही गलत था, तो कहाँ से सही आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो this is the toughest question of JEE advance, और आगे हम लोग इरिडोप के प्रॉब्लम इसी प्रकार से सॉल्व करने वाले हैं। धन्यवाद।